नमस्कार। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं घी के टेक्सचर के ऊपर। तो देखिए, जब भी आप किस कहीं से भी शुद्ध गाय का, देसी गाय का वैदिक बिलोना घी खरीदते हो तो आपको डिफरेंट डिफरेंट फॉर्मेट में मिलता है। मान लो ये जो घी है, ये बिल्कुल लिक्विड फॉर्म में है अपनी, ऊपर से नीचे तक बिल्कुल लिक्विड है और सेम कलर में है। अब ये देखिए, ये ऊपर तो येलो है लिक्विड और नीचे जो है वाइट वाइट कलर का नीचे जमा हुआ है, और ये देखिए बिल्कुल जमा हुआ है। तो इसमें ऊपर लिक्विड है, नीचे ग्रीसी ग्रीसी टाइप का है। तो ऐसे टाइप में क्यों मिलता है, इसके पीछे कारण क्या है, वो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं। और क्या ये अडल्ट्रेशन की पहचान है कि आधा जम गया आधा ऐसे है, लेयर्स के अंदर है कोई घी, कोई बिल्कुल जम गया है, कोई जम ही नहीं रहा, तो इन सब का क्या कारण है, इसी वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, जो घी होता है वो कई सारे फैटी एसिड्स का कंपोजिशन होता है, मतलब कई सारे फैट से मिलके बनता है। तो फैट्स जो होती हैं उनका जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो अलग-अलग होता है। तो मान लीजिए जैसे कि घी कई सारे सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स का कंपोजिशन होता है। कुछ फैटी एसिड्स ऐसे होते हैं जिनका जो मान लो 25 डिग्री टेम्परेचर पे पिघल जाती हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो 40 डिग्री टेम्परेचर पे पिघलती हैं। तो ये क्योंकि कई फैटी एसिड्स का कंपोजिशन है और इसमें फैटी एसिड अलग-अलग हैं तो उनका मेल्टिंग पॉइंट भी अलग-अलग है। तो मान लो कि ये जिसमें जो कुछ ऊपर का जो पार्ट है वो थोड़ा पिघल गया, तो मान लो उनका क्योंकि जो मेल्टिंग पॉइंट था वो कम था इसलिए वो पिघल गए। अब जो नीचे सॉलिड बच गया उसका उन फैटी एसिड्स का मान लो मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा है, तो इसलिए वो जब मान लो 40 डिग्री टेम्परेचर रीच करेगा या 37 डिग्री टेम्परेचर रीच करेगा तब जाके पिघलेंगे। तो तो जो फैटी एसिड्स होते हैं, सैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं, वो उनका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो ज़्यादा होता है, और अनसैचुरेटेड फैटी एसिड्स होते हैं उनका मेल्टिंग पॉइंट कम होता है। तो जैसे कि मान लो आप ऐसे रीजन में रहते हो जहाँ पे मान लो ज़्यादा गर्मी पड़ती है, मान लो बिहार हरियाणा जो नॉर्थ का जो इलाका है वहाँ पे आ, गर्मियों के टाइम पे, तो आपको घी इस फॉर्म में मिलेगा, मान लो लिक्विड मिलेगा आपको, वो जमेगा नहीं। अगर आप कोस्टल एरिया में रहते हो या फिर कुछ साउथ के जो एरिया है वहाँ पे रहते हो जहाँ पे रेनी सीजन या फिर नॉर्मल जो वेदर रहता है वहाँ पे, तो वहाँ पे जो घी है आपको वो ऐसे ग्रीसी ग्रीसी फॉर्म में मिलेगा, आधा लिक्विड रह सकता है आधा सॉलिड रह सकता है, ग्रीसी ग्रीसी टाइप का हो सकता है। तो बिल्कुल ना तो सॉलिड रहेगा ना लिक्विड रहेगा। और अगर आपका जो आपका सर्दी का टाइम है या फिर आप जे एंड के साइड के हैं या फिर कहीं भी जहाँ पे आपका जो टेम्परेचर है वो आ, कम है नॉर्मल से, तो आपका जो घी मिलेगा आपको वो ऐसे सॉलिड फॉर्म के अंदर मिलेगा, आप चाहे कहीं भी रहते हों। और देखिए ये घी सारा सेम ब्रीड का सेम डे का है, पर आ, इसमें जो है मान लो कलर अलग अलग आ गया है। अभी इस कैमरा इतना अच्छी क्वालिटी का नहीं तो इसमें दिख नहीं रहा, बाकी ये ज़्यादा येलो है, ये थोड़ा कम येलो है और ये उससे भी कम येलो है। तो जैसे घी मान लो बिल्कुल लिक्विड रहता है तो ज़्यादा येलो कलर का दिखता है, अगर घी सॉलिड रहेगा तो वो ऐसे थोड़ा सा थोड़ा सा वाइट की साइड चला जाता है। बाकी चारे पे भी डिपेंड करता है, पूरे का पूरा आपके गौशाला की लोकेशन पे डिपेंड करता है, घी का कलर काफ़ी चीज़ों पे डिपेंड करता है। उस, उसकी एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे। बट ये था घी के टेक्सचर के ऊपर कि घी ऐसे क्यों मिलता है। अब मान लो कि कई लोगों को डाउट होता है कि ये तो एडल्ट्रेटेड है, कि मान लो आधा जम गया आधा सॉलिड है, और आधा जम गया और आधा लिक्विड है, या फिर पूरा जम गया या फिर जम ही नहीं रहा। तो घबराने की बिल्कुल बात नहीं है। अगर आपका शुद्ध बिलोना घी होगा, अगर उसमें कोई भी मिलावट नहीं होगी, तो वो इसी कंपोजिशन के अंदर मिलेगा आपको। अगर वो मिलावटी होगा तो आपका सेम टेक्सचर के अंदर मिलेगा आपको, सेम कलर के अंदर मिलेगा हमेशा बारह महीने। तो उसमें घबराने वाली बात है, पर इसमें घबराने वाली बात बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल शुद्ध घी है। शुद्ध घी की पहचान यही होती है कि वो टाइम के साथ चेंज होता है। मान लो गर्मी में अलग मिलेगा आपको कलर, सर्दी में कलर अलग मिलेगा, टेक्सचर भी अलग मिलेगा। तो ये चीज़ बहुत नॉर्मल है। अगर आपको आप बचपन से घी खाते आ रहे हो या फिर बनाते हो, गांव में रहते हो, तो आपको पता होगा कि बिल्कुल नॉर्मल है ये सब होना, स्वाभाविक है। तो घबराने वाली कोई बात नहीं है, अडल्ट्रेटेड नहीं है, बिल्कुल शुद्ध है। अगर ऐसा नहीं मिल रहा आपको, मान लो आधा सॉलिड आधा लिक्विड नहीं मिल रहा, या फिर आ, आपके पास जो है गर्मी पड़ रही है बट वो पिघल नहीं रहा, या फिर सर्दी है वो जम नहीं रहा, तो आपको घबराने वाली बात है कि घी आपका जो है एडल्ट्रेटेड है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई और डाउट है घी से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हो, हम उसके ऊपर दूसरी वीडियो बना देंगे। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। और ये जो हमारे फार्म से शुद्ध बिलोना घी खरीदने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक और स्क्रीन पर नंबर आ रहा है, आप हमारी वेबसाइट से खरीद सकते हो। पूरे भारत में हमारी होम डिलीवरी और कैश ऑन डिलीवरी अवेलेबल है।